महोदय और साहित्यक मित्र, आज चलिए हमारी दुनिया के पार एक यात्रा पर निकलें, जो सदियों से हमारी कल्पनाए जकड रहा है। चंद्रमा, जो स्वर्गमंडल में हमारी रात्री आकाश में एक आकाशिय साथी की भूमिका निभा रहा है। चंद्रमा, हमारे रात्री आकाश में एक मुहक प्रिष्ट, एक आकाशिय अद्वितियता है। हमारी पृत्वी के चौथाई हिस्से की तुलना में एक विशाल अंतरिक्ष में निरित्य करने वाले एक सुक्ष्म गोला है। इसमें एक रहस्य है, उसके आयाम में क्योंकि यह केवल पृत्वी के भार का एक आठवा हिस्सा है। हमारे घरेलू ग्रह की तुलना में, चंद्रमा में हवा और वायुमंडल की कमी है। इसकी सतह एक विविधता का चित्र है, कठिन और धीली मिट्टी सहित, जिसमें खगोली संघर्षों की कहानियों के साथ सजीव है, और विशाल परवतिय द्रिश आकाशिय विस्तार की ओर पहुँचते हैं। आकाशिय महानाट्य में, चंद्रमा पृत्वी के चारों और एक सुक्षमन रित्य करता है, 3,84,403 किलोमिटर की दूरी पर बसा हुआ। यह एक धैर्यशील 27.3 दिन में एक पूर्ण चक्कर पूरा करता है, दूरस्थ तारों के प्रिष्ट पर मापा जाता है। हम रात के आकाश की ओर देखते हैं, चंद्रमा चुपचाप अपनी यात्रा की योजना बनाता है, एक आकाशिय समयमान है। इसके अलावा, चंद्रमा पंचांग एक लहरदार सुर में खुलता है, दो लगातार नए चंद्रमाओं के बीच का समय एक मुहक 29.5 दिन या 709 घंटे, यह आकाशी चक्र, एक चंद्रमा की धड़कन, हमारी रात्रियों की लेहर और हमारे साजह कॉस्मिक अनुभव के पै प्रित्य के माध्यम से कई कहानिया कहता है, जब हम अंतरिक्ष के आश्चरियों की खोज करते हैं, तो आए इस आकाशिय सौंदर्य से प्रेरित हों, हमारे चंद्रमा पडोसी की आकाशिय विशालता में एक स्थिर साथी, धन्यवाद.